हेलो एबरीवान, वेलकम बैक तो मैं चैनल, आज मैं आपको ये ब्यूटिफुल, सुपर इजी, सिंपल सी लेस बनानी बताऊँगे और beginners इसको असानी से बना सकते हैं बहुत simple है एक ring बनाएंगे chain ring chain ring chain से यह हम first row बनाएंगे दो रोज बनेंगे फिर घूम के दूसरी तरफ से उसको chain से cover करेंगे हर एक ring के उपर हम आर्क बनाते जाएंगे तो बहुत simple है और इसको आप कहीं भी apply कर सकते हैं दुपट्टा पे शूट पे बाजू पे घेरे पे कहीं भी आप इसको लगा सकते हैं तो इसके लिए मैंने ट्वेंटी नंबर का ही थ्रेड लिया है तो देखिए थोड़ी सी लेंथ मैंने बना रखी है और इसमें आपको एक शेड शेटल में भर लेना है और नोट लगाके फिर दूसरा जो है डिरेक्ट बोल से हम यूज़ करेंगे दो कलर में बनी हुई अच्छी लगेगी तो सिंपल ही है एक रिंग बनाया फिर चेन रिंग चेन रिंग चेन तो यह मैंने इसको कोंटीनू किया हुए लास्ट में मैंने चेन बना के छोड़ी हुई है तो अब मैं रिंग बनाना बताती हूं आपको सिंपल वैसे ही है जैसे स्पोस हम पहला रिंग बना रहे हैं हर तो जोइनिंग होने नहीं सेपरेट रिंग बनना है। 6 डबल स्टिचेज लेंगे पहले, और एक पिको, फिर 4 डबल स्टिचेज, 4, पिको, फिर 4 डबल स्टिचेज, पिको, और फिर 6 डबल स्टिचेज लेंगे, 2, 3, 4, 5, और 6, तो ये 6, 4, 4, 6, रिंग प्लोज कर देंगे, सारे रिंग इसी नाप के बनने, तो ये देखें इस तरह से, फिर हर एक रिंग और हर एक चेन के बाद हमने रिवर्स वर्क करना है, तो इसको भी रिवर्स कर दिया, और दूसरा थ्रेड उपर आ गया है, उसे हम फिंगर पिल पेट के चेन बनाएंगे, हर एक चेन का मेजिर्मेंट इस तरफ का यही रहेगा, 4, 3, 3, 4, तो 1, 2, 3, 4, पिको, 1, 2, 3, पिको, 1, 2, 3, पिको, 1, 2, 3, पिको, पिको, 1, 2, 3, 4, स्टिचेज टाइट करेंगे, तो यह 4, 3, 3, 4 का मेजिर्मेंट हो गया, फिर रिवर्स किया, और फिर इसी नाप का एक और रिंग यहाँ पे बना देंगे, क्योंकि सारे रिंग एक ही नाप के हैं, तो यह बना के दिखाती हूँ, देखिए, रिंग बना दिया, तो जितनी डिजाइड लैंथ आपने बनानी है, बना के, स्पोज यह लास्ट रिंग है, आप रिवर्स करके, हम यह 6 डबल स्टिचेज को कवर करेंगे, तो जितने स्टिचेज यहां तक पहुँचने के लिए लगेंगे, वो हम बनाएंगे, तो 8 डबल स्टिचेज से यह एरिया कवर होगा, 8 डबल स्टिच बनाएंगे, यह डिजैनिंग का हिस्सा नहीं है, बस हमने दूसरी तरफ जाना है, तो ऐज़ा कनेक्टर हम यह चेन बना रहें, तो इसको बना के ही आगे जाना पड़ेगा, तो 8 डबल स्टिचेज ले लिए, अब यहां जो रिंग का फर्स्ट पिको पड़ रहा है, यहां पे हम जोइन कर देंगे, और यह राइट हैंड वाला जोइन था, तो वो शटल से लगता है, इस तरीके से, अब हम दूसरी तरफ आ गए हैं, अब यह रो जो है, दूसरी स्टार्ट होने लगी है, तो दूसरी तरफ की डिजैनिंग होगी, इस तरफ चेन का मेजर्मेंट लग रहेगा, तो चेन बना पिको, टू डॉबल स्टिचेज, पिको, टू डॉबल स्टिचेज, पिको, फाइव डॉबल स्टिचेज, तो यह चेन कंप्लीट हो जाएगी, स्टिचेज टाइट कर लेंगे अच्छे से, और अब इसको हमने यह सेंटर वाला पिको छोड़के, तीसरे वाले पिको से हमने join करना है यानि कि इस ring के तीसरे pico से हमको join करना है तो ये देखिए एक art बन जाती है ring के उपर तो ये तीसरे pico से हमने फिर shuttle वाले thread से ही join लगा देना है अपनी choice के कोई भी color आप अच्छे से लेके ये lace बना सकते हैं simple lace है बहुत easy है बनाना इसको देखिए यह जोइन कर दिया अब हमने छोटी स्चेन बनानी है थ्री डबल स्टिचेस की दूसरे रिंग तक पहुंचने के लिए स्टिचेस टाइट कर देंगे अब दूसरे रिंग का जो पहला पिको है वहाँ तक यह चेन बन गई और अभी दूसरे रिंग के पहले पिको से हमने फिर शेटल वाले थ्रेट से ही इस तरह से जोइन लगा देना है और फिर यहीं पे दुबारा वैसी ही एक आर्प बना देंगे यह वाली फाइब टू टू फाइब के मेजरमेंट से ऊने, वान, तू, टू, थी, फो, फाईब, फाइब डबल स्टिचिएज, पिको, टू डबल स्टिचिएज, फिर पिको, फाइब डबल स्टिचिज लेके यह चेन कम्पलीट कर देते हैं और स्टिचिज टाइट कर देंगे और फिर ring के तीसरे पिको से फिर हमने attach कर देना है यदि की ring के उपर वाला जो पिको है वो spear ऐसी designing के तोर पे रहेगा और ये 3rd पिको से हमने इस तरह से फिर shuttle वाले thread से join लगा देना है और अभी फिर दूसरे ring तक पहुँचने के लिए हमको एक connector बनाना पड़ेगा एक छोटी चेन, थ्री डबल स्टिचेस की वान, टू, थ्री तो इसी तरह से हमने ये इसको बनाते जाना है तो अभी फिर थ्री चेन लेके अगले रिंग के पहले पिको से हमने फिर जोइन लगा दिया ये सारी जोइनिंग शेटल वाले थ्रेट से होनी है क्योंकि सारी जोइनिंग ये चेन वर्क की है, राइट हैंड पे आनी है और इस तरह से ये कवर होता जाएगा इसी तरह से आर्क बनाएंगे हम पूरी लेंध पे तो ये देखिए कितनी ब्यूटिफुल लुक आई है इस चेन की, इस लेस की, बहुत सिंपल है आई होप आपको अच्छे से समझने आ गया होगा वीडियो को लाइक कीजिए थैंक यू फो वाचिंग